Hello friend, welcome to our YouTube channel Parikshayaan Academy. दोस्तों केवीएस की एग्जाम डेट आ गई है, 21 फरवरी से 28 फरवरी के बीच में एग्जाम होने हैं पीआरटी के, उसके बाद टीजीटी पीजीटी के भी एग्जाम होने हैं। लेकिन दोस्तों जो पीआरटी के होंगे वो 21 से 28 के बीच में आएंगे। उसमें दोस्तों कंप्यूटर जो क्लासेस है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर के जो क्वेश्चन आने हैं, पांच क्वेश्चन, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग ऐसा करेंगे, ऐसे प्रैक्टिस करेंगे कि वो मेरे पांच नंबर कहीं जा ना पाए। दोस्तों आज से स्टार्ट करते हैं हम लोग कंप्यूटर की जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। एसएमपीएस का पूरा नाम क्या है दोस्तों? एसएमपीएस का फुल फॉर्म पूछा हुआ है। तो एसएमपीएस के फुल फॉर्म में पहला ऑप्शन क्या है? सर्विस मेक पावर शॉप। पहला क्या है? Service make power top. Option B है switched mode power supply, option C है मैन पावर सप्लाई और ऑप्शन डी क्या है? से पावर मैन सप्लाई। दोस्तों एसएमपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? स्विच मोड पावर सप्लाई। जो ऑप्शन जो बी है दोस्तों वो क्या होता है? Switch mode power supply. दोस्तों एसएमपीएस का कार्य क्या है? ये क्या करता है? पूरे कंप्यूटर में जितने भी ये मदरबोर्ड में लगा रहता है और ये पावर सप्लाई का कार्य करता है। दोस्तों जो ऑप्शन जो बी होगा वो क्या होगा? सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बैंक में चेक रीड के लिए निम्न में से कौन सी विधि का उपयोग करते हैं? दोस्तों बैंक में अभी हम जाते हैं, चेक का प्रयोग करते हैं। चेक के नीचे एक इस तरह की लाइन रहती है, ठीक है दोस्तों, वो किस विधि का प्रयोग करते हैं वो रीड करने के लिए? वो क्या होता है? एक रीडर होता है दोस्तों, वो क्या होता है? चेक का एक रीडर होता है, उसको किस विधि से यूज करते हैं? ओसीआर, एमसीआर, एमआईसीआर या फिर ओएमआर। दोस्तों वो क्या होता है? एमआईसीआर होता है, जिसका फुल फॉर्म क्या होगा? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, और कहीं कहीं पर रिकॉग्नाइजेशन भी देता है। दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? एमआईसीआर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। माउस की क्रिया है। दोस्तों माउस की क्रिया क्या है? Single click, double click, drag और उपरोक्त सभी। दोस्तों माउस का प्रयोग हम लोग करते हैं, ये क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। इसका प्रयोग हम लोग करते हैं single click, double click, right click और ड्रैग एंड ड्रॉप का भी यूज के लिए करते हैं। तो हमारा ऑप्शन जो सी होगा दोस्तों, ऑप्शन जो डी है उपरोक्त सभी क्या होगा, वही सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ग्राफिक इमेज को कंप्यूटर में किसकी सहायता से इनपुट। दोस्तों जो हमारे ग्राफिक्स इमेज होते हैं उसको किस तरह से अपने कंप्यूटर में इनपुट करेंगे, उसके लिए ऑप्शन देखते हैं। हमारा पहला ऑप्शन क्या है? स्कैनर, फ्लॉपी, जॉयस्टिक और माउस। दोस्तों जो हमारे ग्राफिक्स इमेज जो होते हैं उसको अगर हमको इनपुट करना है, अपने कंप्यूटर में स्टोर करना है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग? स्कैनर का प्रयोग करेंगे। स्कैनर का प्रयोग ऑप्शन के अनुसार स्कैनर का प्रयोग, लेकिन अभी हमारे समय में प्रेजेंट टाइम में बहुत सारे ऐसे उपकरण आ गए जिसके यूज, जिसका यूज करके हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने कंप्यूटर में ग्राफिक इमेज को इनपुट कर सकते हैं। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? स्कैनर। फ्लॉपी जो है दोस्तों ये क्या है, इसका जो अब चलन चलन से बाहर हो गया, ये पहला यूज किया जाता था सीडी के पहले। और जॉयस्टिक क्या होता है दोस्तों, ये क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, इसका यूज करते हैं गेम खेलने के लिए। और माउस तो हमारे जानते हैं क्या था दोस्तों, ये हमारा ऑप्टिकल डिवाइस है, इसका ये भी क्या है, इनपुट डिवाइस है। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A.
अगला क्वेश्चन है, प्रिंटर निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? दोस्तों प्रिंटर है, प्रिंटर कोई भी अगर हम अपना डाटा डाटा जो रहता है वो हमारा किसमें होता है, सॉफ्ट कॉपी में होता है। जब उसको हम प्रिंट करते हैं प्रिंटर के माध्यम से तो वो क्या हो जाता है, हार्ड कॉपी हो जाता है। दोस्तों इसका आंसर क्या होगा, इनपुट, वर्ड प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग या फिर आउटपुट। दोस्तों प्रिंटर क्या होता है, एक हमारी आउटपुट डिवाइस है जिसका यूज करके हम क्या करते हैं, सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में चेंज करते हैं। ऑप्शन इसका जो डी होगा आउटपुट, वो क्या हो जाएगा, सही होगा। अंतिम अगली क्वेश्चन देखते हैं, हार्ड डिस्क में डिलीट हुई फाइल में भेजी जाती है। अगर दोस्तों कभी भी ऑप्शन क्या है, रिसाइकिल बिन, मदरबोर्ड, क्लिपबोर्ड या फ्लॉपी डिस्क। दोस्तों अगर आपकी कभी आपके कंप्यूटर में या लैपटॉप में अगर कोई भी फाइल डिलीट हो जाती है तो वो कहाँ स्टोर होती है, पहले रिसाइकिल बिन में स्टोर होती है। रिसाइकिल बिन से अगर आप डिलीट कर देंगे तो वो क्या होगी, परमानेंट डिलीट हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अगर आप शिफ्ट डेल करेंगे, शिफ्ट के साथ डेल अगर करेंगे तो वो जो जो भी फाइल होगी वे क्या हो जाएगी, परमानेंट डिलीट हो जाएगी। लेकिन आप नॉर्मली अगर डेल की यूज करेंगे तो वो कहाँ जाएगी, रिसाइकिल बिन में स्टोर हो जाएगी। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, रिसाइकिल बिन, ऑप्शन ए जो क्या होगा सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रैम में स्टोर हुआ डेटा परिवर्तन रहित होता है, पावर के रहने तक ही रहता है, पावर बंद करने के केवल कुछ मिनट तक ही रहता है, अस्थायी होता है और पावर फेल होने तक ही सीमित रहता है। दोस्तों रैम क्या होता है, रैम का फुल फॉर्म होता है दोस्तों रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये क्या होता है दोस्तों, अस्थायी मेमोरी है, प्राइमरी मेमोरी है। और इसका यूज क्या होता है, जैसे अभी जब तक हमारा सिस्टम वर्क करता रहता है, लाइट रहने पर जब तक वर्क करता है, जैसे ही लाइट कट जाती है जो भी उसमें डाटा होता है वो क्या होता है, इरेज हो जाता है। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा पावर के रहने तक ही क्या रहता है, उसमें डाटा जो रहता है सीमित रहता है। जैसे ही हमारा हमने सिस्टम को अपने ऑफ कर दिया, जो भी डाटा चलते रहेंगे वो क्या होंगे, इरेज, जो भी रैम में डाटा होंगे वो क्या हो जाएंगे, इरेज हो जाएंगे। दोस्तों इसका बी ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एफटीपी। दोस्तों एफटीपी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे हमेशा क्वेश्चन आते रहते हैं। एफटीपी का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों, इसका फुल फॉर्म ऑप्शन ए है field transfer project, file transfer project, file transfer protocol और इनमें से कोई नहीं। दोस्तों एफटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। जैसे हम कोई भी कंप्यूटर के माध्यम से, नेटवर्क के माध्यम से एक फाइल दूसरी फाइल को कहीं अगर ट्रांसफर करते हैं तो उसमें किस प्रोटोकॉल का यूज होता है, एफटीपी प्रोटोकॉल का यूज होता है। दोस्तों ये क्या होता है, हमारा एक प्रोटोकॉल होता है जो क्या करता है, एक फाइल को दूसरी फाइल सेंड करने में सहायता प्रदान करता है। तो इसका, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। एफटीपी का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अंतिम क्वेश्चन देखते हैं, प्रोग्राम आपके कंप्यूटर सिस्टम को वायरस या इतर हानिकारक प्रोग्रामों से बचाता है, बैकअप, एंटीवायरस, अनइंस्टॉल या ये सभी। दोस्तों अगर हमारे जैसे हम सिस्टम यूज करते हैं उसमें क्या होता है, बहुत सारे वायरस आते रहते हैं। जैसे हम इंटरनेट साइट यूज करते हैं उस पर भी बहुत सारे क्या होते हैं, वायरस आते रहते हैं। उसको अगर हमको सेफ रखना है, अपने सिस्टम को सेफ रखना है, तो हम क्या करेंगे, एंटीवायरस का अगर हम यूज करेंगे, अगर हम अपने सिस्टम में एंटीवायरस यूज करेंगे तो क्या होगा, ये एक क्या है, सॉफ्टवेयर है जो क्या करता है, हानिकारक जो भी हमारे वायरस आते हैं उस, उससे क्या करता है, हमारे सिस्टम को प्रोटेक्ट करता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, एंटीवायरस। और एंटीवायरस बहुत सारे समय मार्केट में अवेलेबल, जैसे इसके एग्जांपल में हो जाएंगे अवास्टी होता है, माइक्रोसॉफ्ट एसेंशियल होगा, के सेवन होगा, ये सब हमारे क्या है इसके एग्जाम्पल है। तो इसको इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। दोस्तों इसी के साथ ही हमारी अंतिम क्वेश्चन एक और रह गया दोस्तों, विंडोज विस्टा के बाद कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम आया है? दोस्तों विंडोज ऑपरेटिंग विंडोज विस्टा के बाद ये क्या दोस्तों, ये हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑप्शन क्या है ए विंडोज सेवन, विंडोज एट, विंडोज एक्सपी या फिर एम एस डॉस। दोस्तों जैसे जैसे हमारी जनरेशन बढ़ती चली जा रही है, इसकी क्या नाम है जनरेशन, जैसे जनरेशन ऑफ कंप्यूटर दोस्तों जैसे वो जैसे वो बढ़ रही है, बदल रही है, वैसे ही हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम में भी क्या हो रहा है, अपडेशन होता चला जा रहा है। पहले हम लोग यूज करते थे एम एस डॉस का यूज करते थे, उसके बाद आया विंडोज हमारा 2000, उसके बाद आया विंडोज एक्सपी आया, फिर एक्सपी एक्सपी के बाद आया, आया हमारा विस्टा, विस्टा के बाद आया दोस्तों विंडोज सेवन, विंडोज एट, विंडोज टेन, विंडोज इलेवन अभी आ गया है। ऐसे ही क्या रहा हमारी जनरेशन में जो जनरेशन ऑफ कंप्यूटर जो क्या वो क्या और अपडेट होती चली जा रही है और अलग अलग फीचर्स को ऐड करती चली जा रही है। दोस्तों विंडोज विस्टा के बाद अगर पूछा कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम आया तो हमारे दोस्तों क्या आया है, विंडोज सेवन जो है ऑपरेटिंग सिस्टम आया है। दोस्तों इसी के साथ ही हमारी आज की क्लास कंप्लीट होती है। अगर आपको दोस्तों कहीं पर भी कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा, और हमारे जो क्वेश्चन इसके बाद और भी आएंगे क्लासों में, वो भी दोस्तों इससे अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम लोग लेकर के आएंगे जो द टू द फैक्ट होंगे। और हम लोग को सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं, क्वेश्चन का एनालाइज करेंगे कि उससे जो ऑप्शन होंगे उसमें भी उसके क्वेश्चन होंगे। हम लोग एक क्वेश्चन ऐसा नहीं, मान लीजिए दस क्वेश्चन सिर्फ ये हमने बताया है, दस क्वेश्चन से चालीस क्वेश्चन बनाने के लिए हम लोग बताएंगे, दस क्वेश्चन से चालीस क्वेश्चन डायरेक्ट बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप हमारे साथ लगे रहिए, हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।